चलिए हम क्लास की बात करें तो अभी तक क्या क्या कर लिया सर? अभी तक हम बात करते हैं, चैप्टर स्टार्ट किया था, बहुत सिंपल चैप्टर capital budgeting. सबसे ज़्यादा वेटेज का ज़रूर है ये chapter capital budgeting. Sir capital का मतलब यहाँ पे था एसेट से, और सर यहाँ पे एसेट्स भी कौन सी वाली बात करेंगे, plant and machinery. Capital budgeting में हमने देखा था एसेट्स, एसेट्स में fix assets, plant and machinery, furniture और बिल्डिंग की बात नहीं होगी। इसके अंदर प्लानिंग क्या होगा कि वी शुड एसेट्स बाय और रिप्लेस या फिर नहीं बाय करें, ये प्लानिंग रहेगा। तो इसी से बन गया एसेट्स की बजट कर रहे हैं बेसिकली, तो बन गया हमारा capital budgeting. आगे हमने एक क्वेश्चन देखा था, फॉर्मेट देखा था सर capital budgeting का क्या फॉर्मेट रहेगा। यहाँ पे हमने देखा इनफ्लो निकाला जाता है और इनफ्लो और प्रॉफिट कभी भी इक्वल नहीं होता, क्योंकि लास्ट में हम क्या करते हैं, डेप्रीशिएशन को ऐड कर देते हैं। ये देखा था लास्ट में हमारा क्या होता है, डेप्रीशिएशन ऐड हो जाता है। इसके बाद हमने देखा था टर्मिनल फ्लो। टर्मिनल फ्लो के अंदर जो मशीनरी में पैसा गया ये तो हो गया हमारा क्या सर, ये तो हो गया हमारा टर्मिनल आउटफ्लो। इनफ्लो क्या होगा हमारा, मैंने बताया था टर्मिनल इनफ्लो जो होता है ना सर, वो होता है हमारा जो मशीनरी बेच के स्क्रैप वैल्यू से पैसा आया हो या कोई वर्किंग कैपिटल हो, अभी समझेंगे वर्किंग कैपिटल का पॉइंट, या कोई सेविंग हो टैक्स से, इन सभी को जोड़ देंगे तो ये टर्मिनल से इनफ्लो आ जाएगा लास्ट वाले ईयर में, जो लाइफ होती है मशीनरी की उस साल में। इसके बाद हमने एक क्वेश्चन करा, क्वेश्चन नंबर वन, और इस क्वेश्चन में हमने तीन क्वेश्चन को फाइंड किया था। एक था हमारा एनुअल इनफ्लो, एक टर्मिनल का आउटफ्लो, इनिशियल आउटफ्लो और एक इनफ्लो। तीन क्वेश्चन हमने किए सर। एक और क्वेश्चन हमने आगे देखा सर, एक और क्वेश्चन क्या देखा कि डब्ल्यूडीवी जब आ जाएगा ना तो उसमें फर्क होगा, डब्ल्यूडीवी में क्या हो जाएगा हमारा फर्क आएगा। जैसे ये क्वेश्चन था, डब्ल्यूडीवी में हर साल का प्रॉफिट अलग आएगा, उसकी वजह से हमने अलग अलग साल का अलग अलग इनफ्लो निकाला। लेकिन लास्ट वाले साल में क्या हुआ था, लास्ट वाले साल में तो ये तो इनफ्लो था ही सर, इसमें हमारा स्क्रैप को और ऐड करके फिर बता दिया गया था, लास्ट का ये रहेगा। चलिए आज एक और क्वेश्चन है आपके सामने। इस क्वेश्चन को करने से पहले हम समझते हैं सर वर्किंग कैपिटल क्या होता है। वर्किंग कैपिटल देखिए ध्यान से देखिए, सपोज करिए आपने कोई भी एक machinery X Y Z machinery, board पे ध्यान दीजिएगा, एक्स वाई जेड कोई भी मशीनरी है, ठीक है ना, और इस मशीनरी को जब आप बाय करेंगे तो सिर्फ मशीनरी को बाय करने से नहीं होता। देखो जैसे आप घर में इक्विपमेंट खरीदते हो, टीवी खरीदा, कोई चलाने के लिए नहीं चाहिए, खुद ही चला लोगे। सेम ऐसे एसी, फैन, जो चीज़ें घर में इक्विपमेंट, बिजली, मशीनरी, वो खुद चल जाता है। लेकिन जो फैक्ट्री के अंदर आप मशीनरी खरीदते हो तो उसको चलाने के लिए स्पेशली आपको एक्सपर्ट को हायर करना पड़ता है, समझ रहे हो। और एक्सपर्ट के साथ साथ उस मशीनरी के ऊपर कुछ खर्चे और भी बढ़ जाते हैं। क्या खर्चे बढ़ जाएंगे सर? इसके अंदर रिपेयर का खर्चा बढ़ जा सकता है। तो यानी जब मशीनरी खरीदते हैं तो इसके साथ साथ हमारा एक्सपेंस भी आता है। अब ऐसा भी हो सकता है कि सर ओल्ड मशीनरी जब हम चला रहे थे ना तो वहां पे खर्चा हमारा पाँच हजार का आ रहा था, नई मशीनरी के अंदर खर्चा हो सकता है कि ये तीन हजार हो जाए। तो इनिशियल लेवल पे वर्किंग कैपिटल क्या होता है सर? वर्किंग कैपिटल होता है आपका जो आपको पेमेंट करना पड़ रहा है, यानी काम करने के लिए जो कैपिटल चाहिए उसे वर्किंग कैपिटल कहते हैं। वर्किंग कैपिटल वाले चैप्टर में देखा था हमने। तो वर्किंग कैपिटल का मतलब जैसे कि आपको कितना पैसा और रिक्वायर्ड है, सिंपल सी बात है, रिक्वायर्ड अमाउंट मैं बोलूंगा। कैसे सर? आप क्या करते हो सर, करंट एसेट्स माइनस में current, let's example current assets हमारा डेटर है, यानी आपने उधार माल बेचा। करंट लाइबिलिटी आपका क्रेडिटर है, इसका मतलब आपने उधार माल खरीदा। अगर ये सौ रुपए का है और ये अस्सी रुपए का है तो आपको जरूरत तो बीस की पड़ी ना, क्योंकि आप सौ का उधार माल बेचते हो, जहां से अस्सी का तो आपको मिल ही रहा है उधार। तो जो उधार मिल रहा है उसका इंतजाम करने की क्या जरूरत है, वो तो डेटर से ही एक दिन मिल के हो जाना है। तो हमें और एक्स्ट्रा कितना इंतजाम करना है। सेम ऐसे इस मशीनरी को चलाने के लिए एक्स्ट्रा अगर लेबर की बात करूं तो इसको पेमेंट करना होगा, तो यहाँ पे इसको एज ए हम वर्किंग कैपिटल ले लेंगे। तो लेबर वगैरह को जब इनिशियल लेवल की बात करें ना, तो स्टार्टिंग में ना, स्टार्टिंग में जैसे मशीनरी हमारा मान लेते हैं पांच लाख रुपए का है, तो लेबर भी चाहिए, वर्किंग कैपिटल चाहिए एक लाख का, तो सर इनिशियल आउटफ्लो तो आपके छह लाख लगेंगे। ऐसा थोड़ी करोगे कि मशीनरी लाओगे और मशीनरी को लेके रखे रहोगे, उसको चलाने के लिए तो चाहिए ना, लेबर वगैरह चाहिए, जो मटेरियल लगता है कुछ भी। तो इनिशियल आउटफ्लो क्या होगा, छह लाख। कैसे सर इनिशियल आउटफ्लो? मशीनरी की वैल्यू और जो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है।
लेकिन जो ये एक लाख वाला है ना, ये खत्म हो जाएगा। जो एक लाख स्टार्टिंग में लगाया था वो स्टार्टिंग में एक लाख आपका वापसी आ जाएगा। सर कैसे वापसी की बात कर रहे हो? आपके जो बीस रुपए की जरूरत है, बाद में जब डेटर देगा तो आपके बीस वापसी नहीं आएंगे क्या? आपके जो डेटर पैसे दे देंगे तो वापसी आ जाएगा। तो जो लास्ट ईयर में है ना, तो लास्ट ईयर के अंदर टर्मिनल से पैसा क्या आएगा पता है आपका? स्क्रैप, स्क्रैप बेचोगे तो वो पैसा आ जाएगा, प्लस वर्किंग कैपिटल के जो भी फंस रहे थे पैसे वो भी वापसी आ जाएंगे, प्लस आपका टैक्स का जो भी सेविंग वगैरह रहता है वो भी वापस हो जाएगा। तो टर्मिनल का अगर इनफ्लो पूछूं ना मैं तो ये रहेगा सारा। यानी मेजर मुद्दा सर अभी मैं बताना चाहता हूं कि वर्किंग कैपिटल इनिशियली हमारे आउटफ्लो का पार्ट होता है और एंड ऑफ द ईयर में वो वर्किंग कैपिटल हमें वापसी मिल जाता है, ठीक है ना। उसी के बेसिस पे एक छोटा सा क्वेश्चन देख लेते हैं। सर क्वेश्चन में क्या कहता है? क्वेश्चन में कहता है एक X limited planning to purchase a machine rupees आपका डेढ़ लाख रुपए का, which is likely to bring following earning in next five year. Sir आपको अगर पांच साल का अगर इसका अर्निंग दे रहा है ना तो आप समझ जाओ इस मशीनरी की लाइफ ही पांच साल है। हमेशा capital budgeting में आपको एसेट्स का जितना लाइफ होगा उतने साल की अर्निंग की बात करेगा वो। तो पांच सालों का आपको अर्निंग दे दिया, पहले साल में आप कमाओगे पचास हजार, दूसरे में पचपन, फिर साठ, फिर बासठ, फिर ये टोटल आपकी अर्निंग है, नॉट कैश इनफ्लो। क्या ये कैश इनफ्लो है? नहीं है सर कैश इनफ्लो, क्योंकि अभी तो इसमें से डेप वगैरह भी, ये ईबीआईटी है आपका एक तरीके से। To purchase of machine will be result increase in working capital rupees पंद्रह हजार। सर जैसे ही हम मशीनरी को खरीदेंगे ना, हमारा वर्किंग कैपिटल बढ़ जाएगा पंद्रह हजार का, ठीक है। The machine will be depreciate S L M basis on the salvage value पच्चीस हजार। तो डेप्रिसिएशन के आपको याद होगा मैंने बोला था परसेंटेज नहीं गिवन होगा ना तो वो फॉर्मूला लगाएंगे, और जो वो फॉर्मूला लगाएंगे ना वो भी किसका पार्ट होगा, याद है कुछ? मैंने बताया था जो वो फॉर्मूला लगाएंगे कहाँ गया, ये रहा, जो ये फॉर्मूला लगा के निकालते हो ना ये एसएलएम का ही पार्ट होता है। तो सिंपल सी बात है, जो अभी हमारे पास क्वेश्चन है एट प्रेजेंट में, आप इसमें देखोगे तो रेट नहीं मिलेगा आपको, आपको रेट नहीं मिल रहा, तो इसका मतलब सर लाइफ दे रखा है, स्क्रैप दे रखा है, वैल्यू दे रखा है, एसएलएम से निकाला जा सकता है, उसी फॉर्मूले की मैं बात कर रहा हूं। The company subject to tax thirty percent. अब यहां पे थर्टी परसेंट अगर आपको नहीं बोला ना कैपिटल गेन, तो आपको जो हम बोलते थे ना सस्ता बेचोगे एसेट्स को तो आपका फायदा होगा, महंगा बेचोगे तो आपका नुकसान, जो लास्ट क्लास में मैंने समझाया था, तो वो वाला कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल तब तक नहीं होगा जब तक क्वेश्चन ना बोलते कि कैपिटल गेन का भी इफेक्ट लो। लास्ट वाले क्वेश्चन में हालांकि नहीं डाला था, लेकिन मैंने बोला इसमें लिख देता हूं कैपिटल गेन का इफेक्ट लेना है, समझे बात। तो सर यहाँ पे सिंपली पांच साल का इनकम है तो हमें पांच सालों का सारा डिटेल बना लेना है। बनाने का क्या तरीका है, बहुत सिंपल सा तरीका है, पांच कॉलम ड्रॉ कर लेंगे। सबसे पहले ना क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, मैं एक बार और क्वेश्चन समझाऊंगा, अगर आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आएगा तो फायदा ही नहीं है फिर तो कुछ। एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल और जी ये पांच साल। क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट क्या बोलता है, the company subject to tax. Company को बताना है कि रिक्वायरमेंट नहीं बताया इसने, मैं रिक्वायरमेंट लिख देता हूं। रिक्वायरमेंट है एनुअल इनफ्लो। आपको एग्जाम में भी ना ऐसा क्वेश्चन मिल सकता है, सर निकाले क्या, तो वैसे क्वेश्चन में जब कुछ ना बोला जाए तो एनुअल इनफ्लो निकाल दीजिए, टर्मिनल आउटफ्लो निकाल दीजिए और एक टर्मिनल इनफ्लो निकाल दीजिए। यानी ये क्वेश्चन आपको एग्जामिनर को निकाल के दे देना है अगर क्वेश्चन कुछ बोलता ही नहीं है, समझे। तो सर यहां सबसे पहले हम प्रॉफिट ले लेते हैं और प्रॉफिट तीन सालों का दे रखा है अलग अलग, पांच सालों का। Profit year one, year two, year three, year four, year five. पहले साल का प्रॉफिट बताया सर, फिर पचपन हजार, उसके बाद सिक्सटी के, इसके बाद सिक्सटी टू के, इसके बाद सिक्सटी फाइव के। सर इसमें से माइनस करिए आप डेप्रीशिएशन। क्यों सर डेप्रीशिएशन क्यों माइनस करें? क्योंकि टैक्स लगाना है आपको एक्चुअल पे। वीडियो रुक रही है, और कितने बच्चे कह रहे हैं कि सर वीडियो रुक रही है, बताइए फटाफट। हेडिंग में calculation of cash inflow, heading पूछ रहे हैं बच्चे, तो cash inflow for each year, बस।
बताइए वीडियो बच्चों का सर कह रहे हैं कि क्लियर, ठीक है, कुछ बच्चों का हो सकता है वो आप मैनेज कर लीजिए एक बार। सर क्या मैनेज करना है, वहाँ पे आपका सेटिंग का ऑप्शन होता है, वो सेटिंग में जाके चेंज कर लीजिए। सर डेप्रीशिएशन निकालते हैं पहले तो। डेप्रीशिएशन क्या होता है सर? कॉस्ट मशीनरी का माइनस में स्क्रैप इंस्टॉलेशन चार्ज है नहीं इसलिए मैं लिख नहीं रहा, डिवाइडेड बाय सर कॉस्ट कितने का है सर, यहाँ पे कॉस्ट है डेढ़ लाख माइनस स्क्रैप पच्चीस का डिवाइडेड बाय फाइव। तो सर पच्चीस हजार एस एल एम है तो आपको पता है हर साल, सर आपने तो बोला था डब्ल्यू डी बी में ये झंझट आएगा, दो तरीके से आपको अलग अलग निकालना पड़ सकता है व्हेन अनइक्वल इनकम और जब डब्ल्यू डी बी हो, ठीक है ना, क्योंकि अनइक्वल इनकम है। चलिए सर क्या आएगा हमारा, इसको बोलते हैं प्रॉफिट आफ्टर डेप्रीशिएशन कह सकते हो, आफ्टर डेप, ठीक है, आफ्टर डेप थोड़ा बड़ा लिख देते, profit after depreciation. Sir minus के हैं ये सारे, समझे आप। अब माइनस करिए सर, टैक्स कितने परसेंट है, क्वेश्चन में तीस परसेंट गिवन है तो वो माइनस कर देते हैं। सर तीस का क्या आएगा, सेवेंटी फाइव, नौ हजार, दस हजार पाँच सौ, ग्यारह हजार एक सौ, बारह हजार। सर ये आ जाएगा नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जिसे हम पी ए टी कहते हैं। ये आ जाएगा साढ़े सात माइनस करोगे तो सत्रह हजार इक्कीस, चौबीस पाँच सौ, बताइए पच्चीस नौ सौ, सही बताइएगा बस, अट्ठाईस हजार। सर वापस क्या कर दें इसमें डेप्रीशिएशन, क्योंकि निकाल क्या रहे हैं इनफ्लो।
ये क्वेश्चन कहाँ से करवा रहे हो सर? ये आरपी रस्तोगी बुक का क्वेश्चन है, मैं नोट्स डाल दूंगा उसमें। मैंने कहा था कि मैं कुछ चैप्टर जो हैवी हैं उसमें बुक टेन ईयर सारी चीज़ें कराऊंगा उसमें, तो ये बुक का क्वेश्चन है। तो सर बुक तो लिया नहीं आपने, मना ही कर दिया, तो मैं इसके पीडीएफ डाल दूंगा आपको। क्लियर? सो that, क्योंकि फ़ायदा नहीं है कि देखो बुक लेने में कोई बुराई नहीं है, तो मैंने सारे क्वेश्चन करा रहा हूँ तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए वैसे। सर इसके बाद क्या आ जाएगा हमारा कैश इनफ्लो, बयालीस छियालीस हजार पचास नौ सौ सिक्सटी फिफ्टी थ्री, ये बड़ा कम आया फिफ्टी थ्री, नहीं ज़्यादा ही है, ज़्यादा ही है, ज़्यादा ही है, ज़्यादा ही है। सर ये हो गया कैश इनफ्लो। मैंने तीन क्वेश्चन बोला था जिसमें से पहला तो निकाल दिया, दूसरा टर्मिनल आउटफ्लो, तो दूसरा क्वेश्चन नंबर टू हमारा मशीनरी, सर मशीनरी है एक लाख और प्लस वर्किंग कैपिटल, इसमें वर्किंग कैपिटल ऐड होगा जो कि रिक्वायरमेंट है पंद्रह हजार, है ना, तो एक लाख पैंसठ हजार। सर दो क्वेश्चन डन कर दिए, बताइए किसी का डाउट? दो क्वेश्चन डन कर दिए, किसी का डाउट? हाँ पीबीटी भी कह सकते हैं, प्रॉफिट बिफोर टैक्स। सर अगले, हाँ ये तीसरा क्वेश्चन कर रहे हैं हम। चलिए तीसरे क्वेश्चन के बात करते हैं। मैंने पॉइंट सेकंड बोला ये। सर क्वेश्चन नंबर थ्री, हेडिंग में ईयर नहीं लिखा, अरे कोई फर्क नहीं पड़ता, यहां पर्टिकुलर ये ईयर लिख दो बस, ईच ईयर। अच्छा ये बोल रहे हैं शायद वाई रह गए हैं,
नहीं मशीन वर्किंग कैपिटल ऐड बताना
अभी रुक जाओ, बताते हैं बताते हैं।
इसको सर इधर कर देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब यहाँ देते हैं, terminal inflow. Sir terminal inflow क्या होता है? साल्वेज वैल्यू। साल्वेज वैल्यू कितने का था सर? पच्चीस हजार, प्लस में वर्किंग कैपिटल, ये आ गया। सर वर्किंग कैपिटल का कुछ बच्चे पूछ रहे हैं, पहले यहाँ तक देखिए फिर मैं दोबारा क्वेश्चन समझाऊं। दोबारा क्वेश्चन समझा दूं एक बार। क्वेश्चन में क्या था सर, हमने एक मशीनरी खरीदा जिसकी कीमत एक पचास है और साथ के साथ हर साल वो मशीनरी हमें अर्निंग करके देगा, प्रॉफिट। और प्रॉफिट जो करके देगा एग्जामिनर, अब मैं बताता भी जाऊंगा, एग्जामिनर कई बार चालाकी करेगा, हर साल का कैश इनफ्लो इतना है बता देगा। अगर कैश इनफ्लो हर साल का बता दे तो ये वाली कहानी करने की कोई जरूरत ही नहीं है, समझे ना। तो उसने बोला प्रॉफिट, तो ध्यान रखना प्रॉफिट बोला तो भैया सब डेप वेप का हिसाब किताब लगाना है, अगर इनफ्लो बोल दिया तो कुछ नहीं करना। तो एग्जामिनर ने बोला भैया हम आपको पांच सालों का प्रॉफिट बता रहे हैं, तो जितने साल का प्रॉफिट बताया जाएगा उतने ही एसेट्स का लाइफ रहता है। कहता है भैया हमने मशीनरी जो खरीदा है ना उसकी वजह से हमें वर्किंग कैपिटल भी एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, वर्किंग कैपिटल भी। ठीक है जी, कितने का लगेगा? पंद्रह का। और मशीनरी एसएलएम से डेप्रिशिएट करो, ठीक है, एसएलएम रेट होता तो रेट लगा देते, नहीं है तो फॉर्मूला तो है ही है। और हमारे स्क्रैप वैल्यू या साल्वेज वैल्यू पच्चीस हजार है, टैक्स रेट तीस परसेंट है, जब तक कैपिटल गेन ना बोले हम वो वाला इंपैक्ट नहीं लेंगे, सेविंग वाली बात। यहां पे हमने क्या करा सर, पांचों साल का प्रॉफिट डाल दिया और डेप्रीशिएशन हर साल का मैंने यहाँ पे निकाल लिया एक साल का इस फॉर्मूले की मदद से, और हर साल का मैंने क्या करा सर, हर साल का मैंने यहाँ पे डेप्रीशिएशन माइनस कर दिया एक एक करके। डेप्रीशिएशन माइनस करने के बाद ये प्रॉफिट आफ्टर डेप्रीशिएशन हो गया। एक बच्चा कहता है सर हम इसे बोल सकते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, हाँ जी बोल सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद इसके ऊपर थर्टी परसेंट का टैक्स लगाया, टैक्स लगाने के बाद प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया और इसमें हमने डेप ऐड करके क्या निकाल लिया, कैश। क्वेश्चन ने तीन बातें पूछी थी सर, नंबर वन आप निकालिए इनफ्लो, नंबर दो बताइए आउटफ्लो, नंबर तीन बताइए टर्मिनल से कितना पैसा आया। टर्मिनल का मतलब एसेट्स। तो सर पहले साल का इनफ्लो, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें साल का इनफ्लो तो है, लेकिन टर्मिनल से अगर हम आउटफ्लो की बात करें तो टर्मिनल से आउटफ्लो ये है हमारा एक पैंसठ। सर वर्किंग कैपिटल का क्या रोल है? वर्किंग कैपिटल ना हमारा लगता है इनिशियल स्टेज में आपका पैसा फंसेगा वर्किंग कैपिटल में, तो आपका आउटफ्लो का ही तो पार्ट है।
और लास्ट वाले ईयर में आपका वर्किंग कैपिटल लगेगा नहीं, वो पैसे वापसी आ जाते हैं आपका। तो पैसा आ रहा है तो वो इनफ्लो का पार्ट हो गया, तो इसलिए इनिशियल में आपका ऐड हो गया क्योंकि हम ये आउटफ्लो बता रहे हैं आपको, और यहाँ पे भी ऐड हो गया सर क्योंकि इनफ्लो बता रहे हैं। इस वाले में वर्किंग कैपिटल का पैसा आ रहा है और वहाँ पे ऐड करने का मतलब वर्किंग कैपिटल का पैसा जा रहा है। जब कभी भी क्वेश्चन में वर्किंग कैपिटल दिया जाएगा उसको ऐसे ही ट्रीट किया जाएगा। आने वाले क्वेश्चन में तो बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं, आने वाले क्वेश्चन में कई बार हो सकता है कि तीसरे साल में बोले कि हम अब वर्किंग कैपिटल लगाने जा रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है कि तीसरे साल में यार हमसे काम नहीं हो पाएगा। जैसे मान लो मशीनरी शुरू में तो मैं चला रहा हूँ, काम बढ़ गया, दो साल बाद बोला यार मेरे से नहीं चलेगा, अब इसके लिए लेबर ही रख लो, हो सकता है ऐसा। तो दो साल के बाद वर्किंग कैपिटल आएगा, उसका भी हम देखेंगे। तो पहले अब देखिए यहाँ तक कोई दिक्कत, साल्वेज वैल्यू क्यों नहीं लिया, ले रखा है देखो साल्वेज वैल्यू।
अभी देखिए सिर्फ इससे बातें डाउट ले लीजिए, बाकी मैं बता दूंगा आपको। आउटफ्लो होता है जितना पैसा हमारे पॉकेट से जाएगा, तो इनिशियल स्टेज में हमारा मशीनरी से रिलेटेड जाएगा और सर वर्किंग कैपिटल से रिलेटेड जाएगा। अभी कुछ क्वेश्चंस कराने दीजिए, फिर मैं आपसे बातें करूंगा जिसके जिसके जो जो डाउट है। हर्षित, मैं भी हैंड रेज का भी अभी एक क्वेश्चन और कराने के बाद सभी बच्चों से पर्सनली हैंड रेज का मैं आप डाउट पूछ सकते हो, क्योंकि अभी करूंगा तो फिर थोड़ा सा रिदम टूट जाएगा।